गंगाजल रखने के नियम, जान लीजिए घर में गंगाजल रखने के नियम, बनी रहेगी खुशियाँ। जितना महत्व पवित्र नदी ganga का है उतना ही महत्व गंगाजल का भी है। चाहे बच्चे का जन्म हो या किसी व्यक्ति की मृत्यु, गंगाजल से सभी को पवित्र किया जाता है। गंगाजल की पवित्रता को बनाए रखने के लिए इन नियमों का पालन करें। रमिक मान्यताओं के अनुसार ganga nadi स्वर्ग में बहती थी। इसे मनुष्यों के उद्धार के लिए पृथ्वी पर लाया गया था। भारतीय परंपरा में ganga nadi को बहुत ही पवित्र माना गया है। ऐसी मान्यता है कि ganga में डुबकी लगाने से मनुष्य के सभी पाप नष्ट हो जाते हैं। यही कारण है कि तीज त्योहारों पर बड़ी संख्या में लोग ganga तट पर स्नान दान आदि के लिए पहुंचते हैं। कुछ लोग घर में गंगाजल रखते हैं। घर में गंगाजल रखने के भी कुछ नियम हैं जिससे उसकी पवित्रता बनी रहती है। गंगाजल रखने के नियम। हिंदू धर्म में गंगाजल को बहुत पवित्र माना गया है। ये तन, मन और आत्मा को पवित्र करता है, इसलिए कभी भी इसे किसी गंदे या अपवित्र स्थान पर नहीं रखना चाहिए। न ही इसे कभी भी बिना नहाए न छुएं। इस बात का भी ध्यान रखें कि इसे कभी भी झूठे हाथ या जूते चप्पल पहनकर भी नहीं छूना चाहिए। किस बर्तन में रखें गंगाजल? इस बर्तन में रखें गंगाजल। पूजा के दौरान संकल्प लेते समय प्रयोग में लाए जाने वाले गंगाजल को हमेशा कांसे या तांबे के बर्तन में भरकर रखना चाहिए। इसे प्लास्टिक के बर्तन में रखने से बचें। गंगाजल को किसी अंधेरे वाली जगह पर बंद करके नहीं रखना चाहिए। किस दिशा में रखें गंगाजल? गंगा जल को हमेशा अपने घर के ईशान कोण यानी पूजा घर में ही रखना चाहिए। माना जाता है कि इस दिशा में देवताओं का वास होता है। अगर आपके पास थोड़ी मात्रा में गंगाजल है तो आप पूजा वाले जल में उसे मिलाकर गंगाजल की तरह ही प्रयोग कर सकते हैं। ये भी कहा जाता है कि गंगाजल को स्पर्श करके कभी झूठ नहीं बोलना।